नमस्कार, लोकसभा चुनाव से जुड़ा capital tv का खास शो 24 कारण विपक्ष बेदम देख रहा। मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। दिल्ली के रामलीला मैदान में इंडी गठबंधन की महारैली हुई। इस दौरान कई बड़े नेता मौजूद रहे। विपक्ष के तरफ से दिखाने की भरपूर कोशिश हुई कि हम एक साथ हैं। कई नेता जो भ्रष्टाचार के आरोप में फंसे हुए हैं, उनके तरफ से सरकार पर दबाव बनाने की भी भरपूर कोशिश हुई ताकि वो खुद को जेल जाने से बचा सके। हालांकि इस रैली के दौरान इनकी एकजुटता के ड्रामे की पोल भी खुली। वहीं दूसरी तरफ PM Modi ने मेरठ से साफ-साफ शब्दों में इन्हें कड़ी चेतावनी भी दे डाली। पीएम ने कहा कि भ्रष्टाचारियों को बचाने के लिए विपक्षी दलों ने इंडी गठबंधन बना लिया है, लेकिन भ्रष्टाचारियों पर मोदी सरकार की कार्रवाई जारी रहेगी। इसी पर चर्चा करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो मौजूद हैं capital tv के editor in chief doctor Manish Kumar और executive editor Rajiv ji. Sir, आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
आज विपक्ष की रैली तो हुई, मंच पे एक साथ दिखे तो, लेकिन आपसी घमासान ही देखने को मिला।
भाई, आपसी घमासान की तो बात बाद में है।
हम्म।
पहले एक चीज करना चाहिए राहुल गांधी को कि कांग्रेस पार्टी को चुनाव नहीं लड़ना चाहिए, क्योंकि जिस तरह की बातें उन्होंने आज की है उससे तो साफ-साफ दिख रहा है कि उन्होंने डिक्लेयर कर दिया कि चुनाव हम जीतेंगे नहीं। यही तेजस्वी यादव भी कह दिए, यही बाकी लोगों ने भी कह दिया, कह दिया कि मैच फिक्स हो गया है। जब मैच फिक्स ही हो गया तो खेल क्यों रहे हो भाई? मैच जब फिक्स्ड है मत खेलो, देश का पैसा बचेगा, चुनाव मत लड़ो। क्यों लड़ रहे हो जब मैच फिक्स्ड है? लोगों को भड़काने के लिए, देश में दंगा भड़काने के लिए। आप कह रहे हो कि 400 सीट अगर आ गया, दोनों ही बात आप ही कह रहे हो, आप जीतोगे, यह दावा राहुल गांधी नहीं कर सकते। मुझे समझ में नहीं आ रहा है किस तरह की राजनीति ये लोग कर रहे हैं। इंडी गठबंधन की पहली रैली है, वहां तो कम से कम झूठ ही सही लोगों को यह मैसेज तो देते हैं कि कोई नहीं जीत रहा, हम लोग जीत के आने वाले हैं, 400 सीट हम जीत के आएंगे, तब तो राजनीति समझ। मैच फिक्स्ड है, इस बार मोदी आ गए तो संविधान बदल देंगे, देश खत्म हो जाएगा तो ये खत्म हो जाएगा और देश में आग लग जाएगी। किसने पढ़ा दिया ये कि देश में आग लग जाएगी? यही बात 2014 में कह रहे थे लोग कि मोदी अगर आ गया तो इस देश में मुसलमानों को सेकंड ग्रेड सिटीजन बना दिया जाएगा। यही तमाशा कर रहे थे तुम लोग। ये दलाल पत्रकारों का जत्था, ये वामपंथी जो पहले कांग्रेस पार्टी के लिए कहते थे, आप भारतीय जनता पार्टी के लिए कह रहे हैं, जो भी सत्ता में आता है डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट के खिलाफ ये वामपंथियों का प्रचार चलता है कि ये आखिरी चुनाव है, इसके बाद चुनाव नहीं होगा। 2019 में भी यही प्रोपेगेंडा, यही सारी चीजें। भाई डायलॉग बदलो, नैरेटिव बदलो, और नैरेटिव क्या बदलोगे? आप लोगों से क्या अपेक्षा की जाए? सारे ये जो अली बाबा 40 चोरों का गैंग जो स्टेज पे बैठा हुआ और एक नटवर लाल जेल के अंदर बंद है, उसके समर्थन में खड़े हो गए। चुल्लू भर पानी कहीं है, डूब मरो। देश की जनता, देश की अंतरात्मा, जन भावना, लोगों की उम्मीदों को तुमने क्या समझ लिया है कि आप जो है चार झंडे और चार डंडे लेकर के आ जाओगे और देश की जनता चोर उचक्कों, बदमाशों, क्रिमिनल्स, उन सबको आप जनता जो है समर्थन देने लग जाएगी। कल अखिलेश यादव वहां उस गुंडे जो बहत्तर हूर के पास गया अंसारी, उसको डिफेंड करने के लिए आप वहां प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। आज जो है यहां आकर के एक भ्रष्टाचारी जेल के अंदर बंद है, जो कल तक तुमको भ्रष्टाचारी बता रहा था, उसके समर्थन में आ गए। मुझे लगता है कि it's a lost case. अब मैं बार बार कह रहा हूं, कांग्रेस पार्टी को अगर मैच फिक्स्ड है मत खेलो ये मैच, बोल दो इस बार नहीं लड़ेंगे। 2029 की तैयारी में जो है आप लोगों को जुट जाना चाहिए।
जी सर, आज मेरठ में PM Modi पहुंचे तो वहां से उन्होंने इंडी गठबंधन को साफ-साफ शब्दों में ये कड़ी चेतावनी दी है और जो तमाम भ्रष्टाचारी हैं उनको ये कहा है कि जब तक सरकार है कार्रवाई ऐसे ही जारी रहेगी। तो उसके बाद खुलबुलाहट, बौखलाहट, हर चीज देखने को मिल रही है विपक्ष में।
देखिए, ये समस्या विपक्ष की नहीं है, ये समस्या विपक्ष के नेताओं की सोच की है, क्योंकि PM Modi तो वही बात करेंगे जो शुरुआती दौर से कर रहे हैं। 2014 से उन्होंने कह दिया था भ्रष्टाचार से कोई समझौता नहीं होगा, सरकार पर दबाव बनाने के सारे पैतरे फेल करना हम जानते हैं, क्योंकि ये पहली बार नहीं है। PM Modi जब प्रधानमंत्री बने उससे भी पहले उन्हें परेशान किया गया। जब गुजरात के मुख्यमंत्री थे तो पहले मुख्यमंत्री वो होंगे जिनको सीबीआई ने टॉर्चर किया मुख्यमंत्री रहते हुए। तो ये जो अभी INDIA Alliance के इस मंच पर बैठे हुए ये बुढ़े राजनीतिज्ञ हैं, उनको वो समय याद नहीं है।
उस समय भारतीय जनता पार्टी ने कहां कहां हंगामा किया था, कहीं रैलियां की थी, बताया था। इसने सिर्फ यही बात कही थी, इंसाफ होगा, कोर्ट पर, न्यायालय पर हमें यकीन है, भरोसा है, और जो सच है वो सामने आ जाएगा। सच सामने आया, सारे इनके इन्वेस्टिगेशन फेल हो चुके थे और उसके बाद Modi को क्लीन चिट मिल गई, Amit Shah को क्लीन चिट मिल गई। गृह मंत्री को तुम तड़ीपार घोषित करने में लगे थे, जो गुजरात के गृह मंत्री थे उनके ऊपर तुमने उलूल जुलूल चार्जेस लगाए कि फर्जी इनकाउंटर करवाता है। उस समय भारतीय जनता पार्टी ने पूरे देश में घूम घूम कर हंगामा किया था, नहीं किया था, क्योंकि भाजपा को ये पता था कि ये लोग जितना दबाएंगे लोग उनके साथ होंगे, क्योंकि सच उसके साथ है। आज ये लोग चिल्ला रहा है क्योंकि इसको ये पता है कि अगर चिल्लाएंगे नहीं तो फिर लोग हम पर भरोसा करना पूरी तरह से छोड़ देंगे। अभी भी भरोसा है नहीं, और PM Modi ने यही चेतावनी जारी की है। और इस चेतावनी के बाद डर किसके अंदर है? क्योंकि यहां पर मंच पर बैठा हुआ अली बाबा 40 चोर, जैसा कि डॉक्टर साहब ने कहा, इसमें से तो 40 चोर सब अली बाबा की तरह ही है। चाहे महबूबा मुफ्ती को देख लें, अखिलेश यादव को देख लें, तेजस्वी यादव को देख लें, या फिर उद्धव ठाकरे, शरद पवार, राहुल गांधी, सोनिया गांधी, प्रियंका वाड्रा, कोई ऐसा है जिसके खिलाफ मुकदमे नहीं चल रहे हैं भ्रष्टाचार के? और सारे के सारे लोगों के खिलाफ जो मुकदमे चल रहे हैं भ्रष्टाचार के, वो 2014 के बाद के नहीं हैं, ये सारे 2014 से पहले के ही हैं, जिसपे इन्वेस्टिगेशन को इन लोगों ने प्रभावित किया, केस दर्ज करने से रोक नहीं पाए, क्योंकि अदालत है, सरकारें आपकी होगी, आप सबूत मिटा दोगे, आप सीबीआई के ऊपर अंकुश लगा दोगे, लेकिन कोर्ट कचहरी कहीं ना कहीं आपके सच का सामना करना पड़ेगा। और इसीलिए इन लोगों में डर है, इस बात का डर है कि पंचानवे बड़े नेताओं की जो लिस्ट है, 24 बड़े बड़े नेता कांग्रेस के हैं, 19 टीएमसी के हैं, ये जो समाजवादी पार्टी के हैं 5 नेता हैं, उद्धव ठाकरे की पार्टी के हैं, शरद पवार खुद भी उसमें शामिल हैं, जो ईडी ने लिस्ट तैयार की है। और इसलिए डर इन लोगों को इस बात का है, PM Modi ने बोल दिया अब समझौता नहीं होगा, किसी से कंप्रोमाइज नहीं करेंगे भ्रष्टाचार से, तुम बड़े हो, बहुत बड़े हो, उससे फर्क नहीं पड़ता। सोनिया गांधी, राहुल गांधी तक हिल गए हैं कि नंबर तो मेरा भी आना ही है।
जी, आज जो रैली हुई विपक्ष की, कांग्रेस ने ये कहा कि ये इंडी गठबंधन की रैली है, आम आदमी पार्टी ने ये कहा कि जो गिरफ्तारी हुई केजरीवाल की उसके खिलाफ है, तो ये था क्या मकसद, क्या था?
देखिए, कांग्रेस पार्टी किस मुंह से कहेगी कि वो केजरीवाल को डिफेंड करने आई है, क्योंकि जिस केस में वो जेल के अंदर है, ओरिजिनल कंप्लेनेंट तो कांग्रेस पार्टी है। वहां कांग्रेस पार्टी पहले बाकायदा लगातार प्रेस कॉन्फ्रेंस करती थी, सरकार के ऊपर दबाव डालती थी कि केजरीवाल के खिलाफ इतने सारे सबूत हैं, इसको जेल में डालो, जेल में डालो, जेल में डालो। और जब उसको जेल में डाल दिया गया है तो ये यहाँ पे छाती पीटने के लिए आ गए। इसीलिए हुआ ये, देखिए केजरीवाल बड़ा शातिर आदमी, उसने लोगों को इकट्ठा भी करवा लिया और सवेरे सवेरे जो है वो खबर फैलवा दी कि ये जो है आम आदमी पार्टी की रैली है। कांग्रेस पार्टी ने डिनाई किया। और सबसे बड़ी चीज, जितने झंडे लेकर के आए थे आम आदमी पार्टी के लोग, जो शुरुआती विजुअल्स अगर आप देखेंगे तो उस समय तो सब लहरा रहे थे, लेकिन जैसे ही राहुल गांधी, प्रियंका वाड्रा, तो आम आदमी पार्टी के मैनेजर्स को कहा गया कि भाई ऐसा है, सारे लोगों को झंडा नीचे एक दो तो ठीक है, लेकिन ऐसा नहीं कि हर जगह जो आम आदमी पार्टी का, इसलिए आप देखिए जब भाषण शुरू हुआ ये सारे झंडे वो गायब हो गए अचानक से। वैसे भी दस बारह हजार लोगों की भीड़ थी, सीटें खाली थी, जो जानकारी मिली बीस हजार चेयर्स लगाए गए थे, वो चेयर भी नहीं भर पाए। तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब तो साफ है कि इस मुद्दे पे दिल्ली की जनता केजरीवाल के साथ नहीं है। अदरवाइज एक सिंपैथी वेव अगर होता तो जनता खुद ब खुद वहां पे जो है उमड़ पड़ती। तो सारे लोग ये समझ रहे हैं, विपक्ष वाले भी समझ रहे हैं। और सबसे बड़ी बात, इस पूरे रैली में जितने भी वक्ता आए सबने भाषण दिया, किसी एक व्यक्ति ने भी ये नहीं कहा कि केजरीवाल कट्टर ईमानदार है, केजरीवाल को फंसाया गया है। सारे लोग ईडी, सीबीआई सब कह रहे हैं, लेकिन किसी ने ये नहीं कहा कि इस व्यक्ति ने कोई गुनाह नहीं किया, केजरीवाल बेगुनाह है, फिर भी मोदी ने उसको जेल के अंदर डाल दिया। झूठ ही सही, लेकिन ये झूठ भी किसी व्यक्ति ने इस पूरे रैली के दौरान नहीं कहा।
जी सर, कांग्रेस पार्टी कई राज्यों में खत्म होने की कगार पे पहुंच गई है, क्या वजह है? क्या लगता है कि अब बड़े-बड़े भी जो नेता है वो बीजेपी की तरफ भाग रहे हैं, उनमें शामिल हो रहे हैं?
ये वजह तो दिखाई पड़ रही है। ये सामने में जब राहुल गांधी, प्रियंका वाड्रा और सोनिया गांधी ये सब हैं जो करप्शन वाले उस व्यक्ति का समर्थन करेंगे जिसने इन तीनों को सबसे पहले पोस्टर में जारी किया था। कांग्रेस के बड़े-बड़े नेताओं का पोस्टर ये जंतर मंतर पर सामने में दिखाई पड़ता था कि देखिए ये कांग्रेस के करप्शन के सबूत, कपिल सिब्बल, सोनिया गांधी, ये सारे नेता, पी चिदम्बरम का फोटो दिखाई पड़ता था कि ये सारे करप्ट लीडर हैं, जब तक इसको खत्म नहीं करोगे तब तक देश का सुधार नहीं हो सकता। ये अरविंद केजरीवाल ने ही तो किया था। अब तुम उसी अरविंद केजरीवाल के करप्शन को ढकने के लिए माँ बेटी बेटा सब मंच पर सामने आए हुए हो, क्या समझेगा कांग्रेस के नेता को? क्या सोचना चाहिए कि जिस एक छोटे से नेता, यानी कि दिल्ली का मुख्यमंत्री है, दो राज्यों में आम आदमी पार्टी की सरकार है, ये राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा ले लिया है, लेकिन राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा तो नॉर्थ ईस्ट की एक पार्टी भी ले लेती है। अगर आधार की बात करें, बेस की बात करें, तो कांग्रेस जैसी पार्टी अगर अरविंद केजरीवाल के लिए ये रैली कर रही है, हेमंत सोरेन के लिए रैली नहीं की थी जहां पर वो उसका पार्टनर है। हेमंत सोरेन के साथ सरकार चला रहे झारखंड में, लेकिन फिर भी हेमंत सोरेन की गिरफ्तारी के बाद इन लोगों ने INDIA Alliance के नाम पर रैली क्यों नहीं की, क्यों नहीं इंसाफ दिलाने की बात की? तो ये कांग्रेस के पार्टनर भी समझते हैं, कांग्रेस के नेता भी समझ रहे हैं कि जिस पार्टी को लीड करने के लिए राहुल गांधी जैसा व्यक्ति आएगा, जो कि मंच से कहेगा संविधान की हत्या हो रही है, लोकतंत्र का खतरे में है, मोदी तानाशाह हैं, ये जो बातें पिछले दस साल से बोलते आ रहे हैं, वही घिसा पिटा रिकॉर्डर वहां पर बजा देंगे। तो फिर जनता जो मोदी को चाहती है, जो जनता थोड़े बहुत कंफ्यूज है कि इस बार महागठबंधन या INDIA Alliance अलग अलग जगहों पर हम उसका सपोर्ट कर सकते हैं, वो भी सीधे तौर पर इन लोगों से नफरत करने लगती है कि ये सारे चोर लुटेरों का गैंग एक साथ आ चुका है और ये भ्रष्टाचार के ऊपर पर्दा डालने की कोशिश कर रहा है। PM Modi इसे छोड़ेंगे नहीं। और वही एक व्यक्ति है जो देश में इन भ्रष्टाचार रूपी जो कीड़े मकोड़े की तरह पनपे हुए हैं, इस कैंसर का इलाज कर सकते हैं। इसलिए कांग्रेस के नेता जहां जहां देख रहे हैं कि अब हमारा भविष्य खतरे में है, वो स्विच कर रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी में आ रहे हैं और इसी वजह से कांग्रेस विनाश के पथ पर है और राहुल गांधी उसके सूत्रधार बनकर उभरे।
जी सर, आप दोनों का बहुत बहुत धन्यवाद तमाम जानकारी के लिए।
धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो एक तरफ विपक्ष में घमासान मचा हुआ है, कोई तालमेल नहीं दिख रहा है, एक साथ एक मंच पर होते हुए भी अपनी डफली अपना राग अलाप रहे हैं, तो दूसरी तरफ PM Modi इस बार 400 पार के अपने टारगेट को पूरा करते नजर आ रहे हैं, जिससे विपक्ष की बेचैनी बढ़ी हुई है और अब इंडी गठबंधन पूरी तरह से बेदम नजर आ रहा है। आप अपनी राय हमें कमेंट करके जरूर बताएं। देखते रहिए capital TV. नमस्कार।